क्या आप गोलकि सिटिजन अमेंट्मेंट्मेंट बिल जो पास हुई है ज़र मैं इसके तालुक से आपको समझाना चाह रहा हूँ यह बिल का मतलब है कि जो अफगानिस्तान से पाकिस्तान से और बंगलादेश से जो लोग आकर हिंदुस्तान में रह रहें थे उनको हम रफीजूईस बोलते हैं यह रफीजूईस को सिटिजन शिप हिंदुस्तान का सिटिजन शिप देना है तो हमारी जो गावर्मेंट है पीजेपी के नरेद नर्वोदी अमिच्छा ये क्या करें बोलतो हर एक मजब को citizenship दे रहे हैं जैसा हिंदू है सिख है क्रिस्टन है पार्सी है जैन है मार एक सिर्फ मुसल्मान को नहीं देता हूं बोल रहे हैं ये बीजेपी की गौर्बेंट महात्मा गांधी की देड़ सो बर्थडे मनाती और आज जो काम करती जिन्ना के स्टैल में जब हिंदूस्तान आजाद हुआ था पाकिस्तान ठरम के आधार पे चले गया और हिंदूस्तान इंसानियत और सेकुलरिजम के आधार पर बटा आज जो हमारा कॉंसिट्यूशन है उसके आप अगेंस जा रहे हैं आप मुसल्मान को हम नहीं देते हैं सिटिजेंसिप इसका क्या क्लियर कट मतलब बीजेपी की हुकुमन हिंदूस्तान को एक हिंदू राष्ट्र बनाना पेख है बरके बनाना और आप आप गुर रहें मुसल्मान को नहीं तो बीजेपी का दिबाख जो आरेसे से भरावा है ये जंग संग ये बात करी थी 1960 में कि हम CAB लाएंगे NRC लाएंगे डिवाइड एंड रूल करेंगे हिंदू राष्ट्र लाएंगे तो जो भी ये जंग संग सोची आज की हुकुमत नरेंदर मोदी अमित शाह उसको अमल कर रहे और कांग्रेस पाटी ता हुमर इसको अपोस करते रहेंगे और जब तक मुसल्मान भायों को ये बिल में हम नहीं लाएंगे हम जब तक चैन की नींद सोगे नहीं ना बीजेपी को सोने देंगे जैहन जै कांग्रेस सुखरिया पास किया गया उसके अगेनिस्ट में आज हमारे हाल इंडिया कंग्रेस कमेडी के अधिश के उपर ग्रेटा हैजराबाद कंग्रेस कमेडी की तरफ से आज गांधि भॉन के पास हम लोग जिए अनर्सी के अगेनिस्ट को टेस कर रहे हैं क्योंकि आज राजासभा में बिल पास होने वाला है जैसा कि बाबा साथ मेटकरने जिन्होंने खास वर पर हर मजब के जानने वालों को हर मजब से तालोगने वालों को उनके हक के लिए उन्होंने खानून मनाया लेकिन अफसोस के बाद है कि इतनी तवीर मुद्दत के बाद आज हर जान्दा पार्टी के हमारे अमिर शाह और नहर नर्मोधी के प्लानिंग के तायर जो एनार्सी का बिल को पास करने की जो घनावने कोशिश है हम इसको खते हम बरदास नहीं करेंगे और जब तक हम इसका ह